Greetings of the day to all. So once again welcome back to my channel Academic Excellence by jyotiyadav. So in our today video we are going to discuss a very important topic and that is G25. आज के जो वीडियो उसमें डिस्कस करेंगे क-, अ, current affairs, जो December के हमारे जितने भी current affairs हैं ना, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, वो डिस्कस करेंगे जो आपके हर एक एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप वो किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो सी टेट है, चाहे वो आपका के वी एस का एग्ज़ाम है और कोई किसी स्टेट का एग्ज़ाम है, तो ये जो current affair है वो हर एक एग्ज़ाम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और अगर आप उनसे जस्ट गो थ्रू हो जाते हो तो आप उसमें बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। जनरल टॉपिक्स हैं और उन जनरल टॉपिक्स में जनरल इंफॉर्मेशन ही आपको गेन करनी होती है और वहाँ से ही आपके एक या दो क्वेश्चंस बन जाते हैं। सो, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and please do like, share and comment on the video. So without any delay let's start the topic. So our today's important topic is G20. G20 बहुत ही आपका इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अकॉर्डिंग टू this topic, एक तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट आपका आ जाता है कब स्टार्ट कब हुआ था, ठीक है। तो ये स्टार्ट हुआ था आपका नाइनटीन नाइन्टीज़ में। जो भी आपकी इकोनॉमी है ना, जो एशिया की जितनी भी इकोनॉमी है, कंट्रीज़ है, तो जब उन सबको फाइनेंशियल क्राइसिस फील होते हैं तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक G20 जो एक ग्रुप है अपना वो फॉर्म किया, ठीक है। इसमें ये सारी जो कंट्रीज़ हैं, इसमें ये इंपॉर्टेंट है, एक तो कब आपका स्टार्ट हुआ, उसके बाद ये जो ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं, देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 एंड 20, ये सारी आपकी 20 की 20 कंट्रीज़ इसमें इंक्लूडेड हैं, ठीक है। इंडिया भी इसका पार्ट है क्योंकि जैसा भी आपको बताया कि जो एशिया की जितनी भी इकोनॉमीज़ हैं वो यहाँ पे हैं, ठीक है। तो इसमें पूरा का पूरा क्या आ जाता है, accounts for 80% of the world, जितनी भी जीडीपी है वो उसको, अ, कैलकुलेट करते हैं। 75% ऑफ the trade, जो ग्लोबल ट्रेड है, जो आपका ग्लोबल ट्रेड में आपका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट है ना, उसकी हेल्प से ही हम जो बाकी की जो कंट्रीज़ हैं उनके साथ डील कर पाते हैं। तो 75% आपका ग्लोबल ट्रेड है और 60% आपका ग्लोबल पॉपुलेशन यहाँ पे इंक्लूड है। ग्लोबल पॉपुलेशन मतलब वही आपकी कंट्री की पूरी जो पॉपुलेशन है वो बेसिकली एशियन की, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ये जो आपका G20 समिट है ना, इसमें वो सिर्फ क्या करते हैं, पॉलिसी डिस्कस करते हैं, ठीक है। सब आपस में कोऑर्डिनेशन के साथ चलते हैं और बेसिकली जो इकोनॉमिक और फाइनेंशियल इश्यूज फेस हो रहे हैं ना सबको ग्लोबली, मतलब किसी भी एक पर्टिकुलर कंट्री को ग्लो ग्लोबली ट्रेड करने के लिए या फिर फाइनेंस करने के लिए अगर कोई भी इश्यूज वहाँ पे इफ़ दे आर फेसिंग, तो उन सबको डिस्कस करेंगे वो और उनका ही क्या करेंगे, सॉल्यूशन भी निकालेंगे। ठीक है, ऑब्जेक्टिव तक हो गया क्लियर। ऑब्जेक्टिव काफ़ी बार पूछ लेते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो ये पीडीएफ है बहुत ही मतलब कॉमन कॉमन मेजर टॉपिक्स पे है। अभी उसका मेन ऑब्जेक्टिव हमने डिस्कस कर लिया। अब देखिए स्कोप क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि टेररिज्म बढ़ रहा है, हेल्थ इश्यूज बढ़ रहे हैं। हेल्थ इश्यूज अभी ट्वेंटी ट्वेंटी का अगर हम देखें तो कोरोना जो आया था, कोरोना वायरस ने मतलब पूरी जो कंट्री है ना, कंट्री इन द सेंस पूरा वर्ल्ड वाइड उस चीज़ को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट किया है। तो वहाँ पे अब इस चीज़ की इम्पोर्टेंस और ज़्यादा बढ़ गई है। टेररिज्म आ गया है, लोगों को सेफ्टी वगैरह प्रोवाइड करानी है। हेल्थ आ गया है, हेल्थ इशू एक ऐसे इशू हैं जैसे अभी आपका कोरोना वायरस था, उसके बाद ये मंकी पॉक्स आ गया और ब्लैक फंगस आ गया। इस तरह की मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें अनसर्टेनली इफ़ेक्ट करती रहती है। उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इन सारी चीज़ों के अलावा जो डेवलपमेंट है वो हमें क्या करना है, सस्टेन करके रखना है अपना। मतलब रिसोर्सेज क्या हैं, लिमिटेड हैं, और उनको यूज़ कैसे करना है, प्रॉपरली विद प्रॉपर मैनेजमेंट, ताकि जो हमारा फ्यूचर है वो भी हम सिक्योर कर सकें, जो कमिंग जनरेशन है उनके पास भी हो रिसोर्सेज यूज़ करने के लिए। अब इसमें देख लेते हैं कि जो इंटरनेशनली जो पार्टिसिपेंट्स हैं, मतलब ये जो पार्टिसिपेंट है, लेकिन जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो यहाँ पे क्या करती है, उसकी प्रोसीडिंग को रेगुलेट करती है, जैसे आपका आईएमएफ है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जैसे भी अब आपको जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें हमने डिस्कस किया था ना, कहाँ थे हमारे ऑब्जेक्टिव्स, यहीं पे हैं, एक सेकेंड कलर चेंज करते हैं। जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स थे ये इकोनॉमिक क्राइसिस और फाइनेंशियल इश्यूज हैं, इन सबको चेकआउट करने के लिए we are having IMF, International Monetary Fund. World Bank किस लिए है, अभी यहाँ पे हमने डिस्कस किया था ना, जो हमारा ट्रेड है, ग्लोबल ट्रेड, ग्लोबल ट्रेड में हमारा क्या आ जाता है, हमारा आ जाता है इम्पोर्ट और हमारा एक्सपोर्ट, वो ग्लोबल ट्रेड ही तो है, ठीक है। उस चीज़ को कौन जज करेगा यहाँ पे, वर्ल्ड बैंक है आपका, ठीक है। United Nations, World Trade Organization, WTO, ठीक है। वर्ल्ड बैंक बेसिकली आपका फाइनेंस के लिए होता है, ठीक है। वर्ल्ड बैंक आ जाएगा फाइनेंस के लिए, और जब डब्ल्यूटीओ है वो डब्ल्यूटीओ आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के लिए।
इसमें जब आप एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ डील करती है तो फेयर प्रैक्टिसेस वहाँ पे होना चाहिए, फेयर जो आपका ट्रेड है वो होना चाहिए। कहीं भी कोई प्रॉब्लम अगर आती है ट्रेडिंग के लिए, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ट्रेड करने के लिए, सर्विसेज या गुड्स एक्सचेंज करने के लिए, तो उन सारी चीज़ों को, इश्यूज़ को कौन सॉल्व आउट करता है? W T O solve out करता है, ठीक है। ये क्या participate regular in G20 proceeding, तो जितने भी प्रोसीडिंग होती है उसमें ये तीनों वहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कौन कौन है यहाँ पे, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि वहाँ पे कौन कौन होता है। तो एक तो आ गया आपका आईएमएफ, एक आ गया आपका यूनाइटेड नेशन, एक आ गया आपका डब्ल्यूटीओ, ठीक है। ये तीनों उनकी प्रोसीडिंग में क्या रहते हैं, रेगुलरली पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे troika comprises of past present and future presidents. अब ये जो हैं troika comprise of past present and future president, इनमें सारे के सारे आपके प्रेसिडेंट, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर सारे प्रेसिडेंट इसमें इंक्लूड होते हैं। ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो चलिए आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में इतना ही, ठीक है। आप ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ से नोट भी कर सकते हैं, सकते हैं। G20 है, छोटा सा टॉपिक है, बट यहाँ से मिनिमम टू क्वेश्चंस आपके, टू क्वेश्चंस आपके बनते ही हैं। आई होप पूरा का पूरा वीडियो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you so much for the watching. Thank you.